Everyone welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका Cooking Passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ नई रेसिपी शेयर करने के लिए लेकर आ गई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कस्टर्ड पाउडर से बनी हुई आइसक्रीम रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत आसान तरीका आपके साथ शेयर करूंगी। व्हिप क्रीम की ज़रूरत नहीं होगी, कंडेंस्ड मिल्क की ज़रूरत नहीं होगी, मिल्क पाउडर की ज़रूरत नहीं होगी। इस टेबल स्पून से मैंने three table spoon vanilla flavour का कस्टर्ड पाउडर लिया है। मार्केट में ईजिली मिल जाता है। आप जो भी लाइक करते हैं फ्लेवर वो आप यूज़ कर सकते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, बट आपको मेजर का पूरा ध्यान रखना है। और ये मैंने प्रीमिक्स रेसिपी शेयर की थी, इससे मैंने बताया था कि आप इसे कुल्फ़ी बनाने में भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसका यूज़ किया है, वन टेबल स्पून भर के लिया। इसमें इलायची पाउडर, मिल्क पाउडर और ड्राई फ्रूट हैं। तो मैं ड्राई फ्रूट, इलायची पाउडर और मिल्क पाउडर का अलग से यूज नहीं कर रही हूँ। अगर आपके पास प्रीमिक्स ना हो तो आप इन सब चीज़ों को ग्राइंड करके ले सकते हैं। और मैंने एक कटोरी चीनी ली है। फ्रेंड्स, मीठा अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, बट फ्रेंड्स मैं आपको सजेस्ट करूँगी ठंडी चीज़ें जब भी हम बनाते हैं तो उसमें मीठा कम ही पता चलता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग ये एडजस्ट कर लें जितना मेजर आप लें। मैंने एक कटोरी लिया और फुल फैट मैंने हाफ लीटर मिल्क लिया है। आप फुल फैट मिल्क का यूज़ करें तो आपकी आइसक्रीम परफेक्ट बनेगी, रिजल्ट अच्छे मिलेंगे आपको। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, बट फुल फैट होना चाहिए। अब कढ़ाई में मैंने मिल्क डाल दिया है, गैस को ऑन कर लिया है। इसको हम बॉयल होने तक इसको पकाएंगे कंटिन्यू चलाते हुए, और चलाना ज़रूरी जिससे तली में ये सेट ना हो। फ्रेंड्स, मैंने पहले भी अपलोड की है आइसक्रीम रेसिपी, आप चेकआउट कर सकते हैं, बट उसका मेथड अलग है और ये मैंने अलग मेथड से बनाया है। बट मैंने बिल्कुल इजी वे में मैं आपको बताया, जो आपके किचन में बेसिक सामान होते हैं आप उन्हीं से बना लेंगे। मैंने इसमें व्हिप क्रीम, कंडेंस्ड मिल्क या मिल्क पाउडर किसी का भी यूज नहीं किया। मेरे पास जो प्रीमिक्स था मैंने वही यूज़ किया। देखिए, बॉयल आने पे मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है। अब इसको हम मेल्ट होने तक कुक करेंगे। फ्रेंड्स, आपके पास प्रीमिक्स ना हो तो आप इलायची पाउडर फ्लेवर लाने के लिए और आठ से दस पिस्ता, काजू, बादाम सभी ले लें क्वांटिटी में और उनको ग्राइंड कर लें, पाउडर बना लें, उसका यूज़ करें। आप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं या कंडेंस्ड मिल्क हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये सब टोटली ऑप्शनल है। और ये मैंने 250 एम एल मिल्क अलग डिवाइड किया था, इसमें कस्टर्ड पाउडर डाल देंगे और घोल लूँगी। फ्रेंड्स, आप भी मिल्क अलग ही डिवाइड करके उसमें घोलें, गरम मिल्क में ना डालें कस्टर्ड पाउडर को, नहीं तो गुठलियाँ आ जाएंगी। फ्रेंड्स, बहुत ही इजी तरीका मैं आपको बता रही हूँ, बट रियली आपको इतनी औसम आइसक्रीम बनकर तैयार होगी। जब आप बनाएंगे ना तो आपको तभी टेस्ट होगा। आप इसको मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, आपको मैं फिर से सजेस्ट करूंगी, आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जब भी प्रिपेयर करें कस्टर्ड पाउडर को आपका यूज नहीं करना है। आपको वन से टू टेबल स्पून ही डालना है या थ्री टेबल स्पून, जिस अकॉर्डिंग आप बनाएं। और देखिए, अब इसमें मैंने कस्टर्ड पाउडर फिर से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा डालती जाऊंगी और मिक्स करती जाऊंगी। आप दूसरे का भी हेल्प ले सकते हैं क्योंकि बहुत जल्दी सेट होने लगता है। और गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है।
अब इसे हम मैक्सिमम छः से सात मिनट ही पकाएँगे क्योंकि बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने पे और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको लगे इसमें गुठलियाँ आ रही हैं तो आप इसे गैस ऑफ़ करके अच्छे से मिक्स कर लें। गुठलियाँ ख़त्म करने के बाद फिर से गैस को ऑन कर लें। ये देखिए ठीक हो गया है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएँगे, थोड़ी देर हम इसे बस एक से दो मिनट और कुक करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको लगे बहुत ज़्यादा थिक हो गया ठंडा होने के बाद, आप थोड़ा सा मिल्क इसमें फिर से ऐड कर लें। अभी मैं जो प्रोसेस बताऊंगी कि आपको कहाँ पर मिल्क का यूज़ करना है, फिर से अगर बहुत ज़्यादा थिक लगे, और फ्रेंड्स मुझे भी लगेगा अगर बहुत ज़्यादा थिक है तो मैं भी वही प्रोसेस करूँगी, इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड कर लूँगी। और अब मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया। अब इसको कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे और उसके बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। इसको ठंडा करने के बाद हम आपको आगे का प्रोसेस बताएंगे कि इसमें क्या करना है। फ्रेंड्स, मैं व्हिप क्रीम का यूज नहीं कर रही हूँ, तो मैंने ये होममेड मेरी ये फ्रेश मलाई है, इसे मैंने फ्रीज़र में रखा था फ्रेंड्स, इसलिए जिससे ये चिल्ड रहे। आप भी यही करें, जब भी आपको प्रिपेयर करना हो आप अपनी होममेड मलाई को फ्रिज में रख दें या मार्केट वाली फ्रेश क्रीम का भी यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये सभी को ईजिली मिल जाते हैं, व्हिप क्रीम सभी को अवेलेबल नहीं हो पाती, तो मैं जो मेथड बता रही हूँ आप सभी प्रिपेयर कर सकते हैं। जब मार्केट में इतनी महंगी मिलती है आइसक्रीम तो घर पर इतने ईजी वे में बन जाए तो क्यों नहीं बनाना, सभी बनाकर ट्राई ज़रूर करना। और मैंने इसमें एक कटोरी और रखी थी, ये मैंने दिखाने के लिए निकाला था जिससे वो ठंडी रहे। मैंने एक कटोरी और डाला है इसमें मलाई को, और मैंने डाल कर देखिए ऐसे स्मूथ पेस्ट बना लिया है। फ्रेंड्स, मैंने इसमें हाफ कटोरी मिल्क भी डाला था क्योंकि ज़्यादा थिक लग रहा था। और देखिए मैंने ये मोल्ड लिया है, अगर आपके पास ना हो तो अभी मैं बताऊंगी आप कैसे इसे सेट कर सकते हैं, या आप किसी भी डिब्बे में भी इसे सेट कर सकते हैं, छोटी छोटी कटोरियों में। ये सभी के घर में होती है, तो आप इसे जैसा चाहें वैसा शेप में इसे सेट कर सकते हैं। और देखिए थोड़ा सा इसको ऐसे टैप कर दूंगी जिससे अच्छे से ये सेट हो जाए, इसमें एयर ना रहे। और इसे हम ओवरनाइट फ्रीजर में रखेंगे। आप इसे आठ से दस घंटे मैक्सिमम रखें, बट आप फ्रेंड्स अपने फ्रीजर के अकॉर्डिंग ये चीज़ एडजस्ट कर सकते हैं कि कितना टाइम लेगा सेट होने में। ये चीज़ आप ऊपर नीचे हो सकती तो एडजस्ट कर लें। और मैं इसे अब दूसरे बाउल में इसे सेट करूँगी। आपके पास ऐसा बाउल हो या छोटी छोटी कटोरी, या भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इसे आप जमा सकते हैं। ये देखिए अब मैं इसे इसे भी रख दूंगी फ्रीज़र में। मैं इसे ओवरनाइट फ्रीज़ करने वाली हूँ, उसके बाद आपको दिखाऊंगी। आप ऐसे छोटे छोटे ग्लास ले लें या छोटी छोटी कटोरियाँ हो, और ऐसी स्टिक मार्केट में ईजिली मिल जाती हैं, तो आप इसे ऐसे पेपर से कवर करके बीच में स्टिक इन कर दें और इसमें भी जमा सकते हैं। देखिए मैंने ओवरनाइट फ्रीज़ करने के बाद निकाला, इसे पानी में रख दिया जिससे थोड़ा सा ये इनका टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। फिर आपको दिखाते हैं हम डिमोल्ड करके।
ये देखिए फ्रेंड्स कितना ईजिली निकल गई है, लग रही है ना friends mouth watering. Really friends बहुत ही औसम टेस्ट बनी थी। और मेरे प्रीमिक्स में भी बहुत सारे ड्राई फ्रूट और मिल्क पाउडर था उसमें मिक्स, और मैंने फुल फैट मिल्क का भी यूज़ किया था, तो बहुत ही औसम टेस्ट लग रही थी। और बहुत सारे ड्राई फ्रूट भी मैंने उसमें ग्राइंड किए थे। तो आप भी अगर ऐसे मेथड से ही बनाएंगे, आप अलग से ड्राई फ्रूट ग्राइंड कर लें और मिल्क पाउडर का यूज़ करें, फुल फैट मिल्क का यूज़ करें, तो आपकी भी आइसक्रीम इतनी औसम बनकर तैयार होगी। और थोड़े से ऊपर से पिस्ता डाल दूँगी। आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। फ्रेंड्स आप जब मिल्क को कुक करें आप उसमें भी ड्राई फ्रूट कट करके डाल सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। आपको कट करके खाएंगे तब भी फ्लेवर उसमें आएगा, बट मैंने नहीं डाला था, मैंने सिर्फ ऊपर से डाला है। और देखिए मैंने दो तरीके से इसे सेट किया था, रियली बहुत ही औसम लगती खाने में। तो I hope friends मेरी फ्रेंड्स मेरी ये आइसक्रीम रेसिपी आपको पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक कमेंट करना, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। Thanks for watching my video, love you too family.